ज्ञान ही दुख का मूल है, ज्ञान ही भव का कूल। राग सहित प्रतिकूल है, राग रहित अनुकूल। चुन चुन इसमें उचित को, अनुचित मत कर भूल। सब धर्मों का सार है, समता बिन सब धूल। अहिंसा परमो धर्म की परम पूज्य आचार्य भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की पंच कल्याणक प्रतिष्ठा महामहोत्सव की समस्त मुनि संघ की पद्म प्रभु भगवान के मोक्ष कल्याणक महोत्सव की जय। चंदा प्रभु भगवान का मोक्ष कल्याणक। एक गुरुकुल में मंत्री का पुत्र, राजा का पुत्र और श्रेष्ठी का पुत्र, तीनों के पुत्र विद्या अध्ययन कर रहे थे। विद्या अध्ययन करते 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 बहुत वर्ष व्यतीत हो गए। आपके यहाँ जैसे कोर्स होते हैं, ऐसे उस समय कोई कोर्स नहीं होता था। शिक्षक जब समझ में आता था, बच्चे को पास में बुला करके पढ़ाना शुरू कर देते थे। आज स्थापना बना के रखी है, physics, chemistry, math, Hindi, biology, English, Sanskrit पढ़ाते हैं, तभी समझते हैं कि विद्यालय में शिक्षा ग्रहण हो रही है। लेकिन कुछ प्राचीनतम गुरुकुल थे, वहां पर ऐसे सब्जेक्ट सिलेबस चूज नहीं किए जाते थे। बालक की विवेक कौशल का परीक्षण करते हुए शिक्षक को जो समझ में आता था समझाते चले जाते थे, और जीवन के विकास के लिए वो उसके लिए एक मार्ग अपने आप बनाते चले जाते थे। बहुत वर्ष निकल गए शिक्षण पद्धति में सिखाते सिखाते। एक दिन मंत्री पुत्र और श्रेष्ठी पुत्र को चिंता हुई कि बहुत दिनों से गुरुजी के पास हैं, अब तो अपनी शिक्षा भी पूरी हो गई है, गुरुदेव तो अब बहुत कुछ पढ़ाते भी नहीं हैं, कुछ सिखाते भी नहीं हैं, तो क्यों ना अब घर चला जाए।
जा करके और गुरु से पूछा कि गुरुदेव, साथ में रहते रहते बारह तेरह वर्ष हो गए हैं, अब हम सोचते हैं कि शिक्षण कार्य पूरा हो गया है, तो आपकी आज्ञा हो तो हम लोग घर पहुंच जाएं, घर चले जाएं। गुरुदेव ने कहा कि मैं सोच ही रहा था कि आज शाम को तुमको यहाँ से निर्वृत्त कर दूंगा, और सुबह सुबह तुमने ये बात कर ली, कितना तुम मन को पढ़ना सीख गए। शिक्षक को अच्छा लगा। शिक्षक ने कहा कि आज तीनों ही शाम को साढ़े चार बजे के बाद अपने अपने घर की ओर चले जाना, तुम लोग की शिक्षण तो पूरी हो ही गई है। और तीनों को साढ़े चार पौने पाँच गोधूली बेला के समय जो है वो गुरुदेव ने छोड़ दिया कि आप अपने घर की ओर जा सकते हैं। तीनों एक साथ पैदल निकले। पैदल निकलने पर रास्ते पे देखा कि थोड़ा दूर जाने पर समझ में आया कि रास्ते में बहुत सारे बबूल के कांटे लगे हुए हैं। जैसे ही बबूल के कांटे सामने रखे थे, सबसे आगे श्रेष्ठी का पुत्र चल रहा था, बनिए का पुत्र सबसे आगे चल रहा था। उसने बबूल के कांटे के ऊपर ही अपने जूतों से पैर रखते हुए चुपचाप निकल गया। मंत्री का पुत्र उस श्रेष्ठी पुत्र के ठीक पीछे चल रहा था। मंत्री के पुत्र ने कांटों के ऊपर पैर तो नहीं रखा, बगल से रास्ता खोजता हुआ चुपचाप निकल गया। उसके पीछे राजा का पुत्र चल रहा था। राजा का पुत्र पीछे चल रहा था तो देखते हैं कि राजा का पुत्र देखता है कि अभी संध्या होने को आई है और अभी उजाला दिख रहा है, मुझे रास्ते में पड़े हुए सारे कांटे दिख रहे हैं, अगर इसको उठा के किनारे कर देता हूं तो कम से कम अंधेरे में मार्ग में आने वाले जो पथिक होंगे उनके रास्ते पर कांटा नहीं लगेगा, क्योंकि हम मुझे तो उजाले में दिखाई दे रहा है, अंधेरे में उन्हें कैसे दिखेगा। तो किसी दूसरे को वेदना ना हो, इस निमित्त से राजा के पुत्र ने वहां पे खड़े होकर के और सारे मार्ग के कांटे निकाल करके और किनारे करने लगा। सारे मार्ग के कांटे किनारे कर ही रहा था कि सामने से गुरुदेव आ गए। सामने से गुरुदेव आकर के बोलते हैं कि हाँ, तुम लोगों को घर तो भेजना था, लेकिन अभी तुम दोनों में से, तीनों में से अभी दो का शिक्षण पूरा नहीं हुआ है, सिर्फ राजा का पुत्र अपने घर जा सकता है।
क्यों गुरुदेव, हम सब ने एक साथ पढ़ा, एक साथ लिखा, एक साथ सब कुछ किया, और सिर्फ राजा का पुत्र जा सकता है, हमने क्या गलती कर दी? गुरुदेव कहते हैं कि रास्ते में कांटे मैंने ही डाले थे, मैं ही देखना चाहता था कि 12 वर्ष की शिक्षण के बाद आपके जीवन में दूसरे के प्रति संवेदना पैदा हुई है कि नहीं हुई है। क्योंकि शिक्षक और शिक्षण का एक सबसे बड़ा जबरदस्त कार्य होता है कि हम मानव के हृदय में संवेदना पैदा करें। पाषाण में जब भी तोड़ा जाता है, शिल्पकार जब पाषाण को तोड़ता है बंधु, तो प्रतिमा का निर्माण होता है, और गुरु जब शिष्य को तोड़ता है तब प्रतिभा का निर्माण हुआ करता है। शिष्य के द्वारा गुरु का जितना उपकार माना जाए उतना कम है, और गुरु शिष्य को जितना तोड़ दे उतना कम है, क्योंकि जितना तोड़ता है गुरु शिष्य को उतना ज्यादा शिष्य निखर करके बाहर आता है। और इस पर तो गुरुदेव ने तो हाइको भी लिखा है। गुरुदेव ने लिखा है, सारी स्कूलों में वो हाइको लिखा रहे सामने ही प्रचार कक्ष के, तो और अच्छी बात होगी। गुरुदेव ने कहा, बिना डांट के 5 अक्षर हैं, 17 अक्षर की पंक्तियां हैं बंधु। उस 17 अक्षर की पंक्तियों में जीवन का रहस्य छुपाया गुरुदेव ने। सूत्र उसको ही कहते हैं जिस सूत्र के अंदर कुछ शब्दों के अंदर जिसमें अनंत अर्थ गर्भित हो उसको सूत्र कहते हैं। गुरुदेव कहते हैं, बिना डांट के शिष्य और सीसी का, फिर से बोलूं, बिना डांट के शिष्य और सीसी का भविष्य ही क्या। अगर सीसी में ऊपर डांट न लगी हो और शिष्य के दिमाग में गुरु की डांट ना लगी हो तो दोनों का भविष्य ही क्या है बंधु। आज के शिक्षण पद्धतियों में गवर्नमेंट ने रूल निकाल दिया है, आप किसी भी शिष्य को मार नहीं सकते, लेकिन जब तक हम छड़ी से झमझम मारेंगे नहीं, विद्या छमछम घमघम आएगी कैसे? अब गुरुजी को मारने पर बैन है, शिष्य कितनी भी गलती कर दे लेकिन हम अपने शिष्य को मार करके नहीं समझा सकते। मानते हैं कि मारना बुरा है, लेकिन उसके पीछे का हर एक दंड के पीछे दंड देने वाले के अंदर का इंटेंशन होता है।
जब रास्ते में कोई आपको चांटा मारता है, उस समय आपका इंटेंशन रहता है कि किसी कसाई के कारण हमको इसने कुछ मार दिया है, लेकिन शिक्षक का इंटेंशन कभी भी बच्चे को अपमानित करना नहीं होता। दुनिया में तुम कहीं अपमानित ना हो, इसलिए वो एक चांटा लगाता है और उसके चांटे को भी रोक दिया गया कि दुनिया में कभी आप कहीं अपमानित ना हो, इसलिए क्लास के अंदर 10, 12, 15, 20, 25 लोगों के बीच में अगर हमने आपको डांटा है, पनिशमेंट दिया है, उससे उसका निखार होता है बंधु। बिना डांट के शिष्य और सीसी का भविष्य ही क्या है। वो गुरुदेव ने दोनों आगे के शिष्यों से कहा कि देखो, ये तुम तो जो थे श्रेष्ठी पुत्र, तुम में तो इतनी क्रूरता थी कि तुमने क्रूर चीज का क्रूरता से जवाब दिया और तुम पूरे के पूरे कांटों को कुचलते हुए निकल गए। तुमने कांटे तो देखे होंगे? हाँ देखा गुरुदेव। तो फिर कांटे को हटाने का नहीं सोचा, सोचा कि मार्ग है अपना नहीं है तो अपना काम भी नहीं है। तब गुरुदेव कहते हैं कि जिस शिष्य के मन के अंदर धार्मिक प्रवृत्तियां हो, धार्मिक प्रेम हो और देश प्रेम ना हो, वो शिष्य शिष्य होने का अधिकारी नहीं है। मेरी बात को गौर से समझिएगा। हम सब धार्मिक तो बहुत हैं, लेकिन हम पूछना चाहते हैं क्या आपको देश प्रेम है कि नहीं है? देश प्रेम से मतलब क्या है महाराज? क्या देश प्रेम के चक्कर में बॉर्डर पे जाकर के खड़े हो जाएं? मैं ये नहीं कह रहा हूं कि देश प्रेम का मतलब हथियार उठा करके और सीमा पर खड़े होना होता है। देश प्रेम का मतलब होता है जितने भी देश के अंदर की वस्तुएं हैं, चीजें हैं, उसका व्यवस्थित उपयोग करने की कला भी देश प्रेम है। जब आप कहीं देखें कि किसी सार्वजनिक स्थल पर नल खुला हुआ है तो देश प्रेम कहता है कि पानी को और संसाधनों की रक्षा करो, तो उसको आप चुपचाप उठा करके बंद करने का कभी आप मन करता है? कभी इस बात का मन करता है कि जब आप रेलवे स्टेशन के रिटायरिंग रूम में बैठते हैं और वहां कोई नहीं रहता, उस समय एसी चल रहा है और पंखा चल रहे हैं, तो हम इसको हाथ उठा करके बंद कर दें क्योंकि अब इसकी आवश्यकता नहीं है। धार्मिक होने की बाहरी लक्षण आपके कुछ भी दिखाई देते हों, लेकिन जब तक आपके अंदर देश प्रेम नहीं होगा, विद्यालयों में सबसे पहले देश प्रेम सिखाया जाता है कि तुम किस धर्म को मानने वाले हो ये तुम जानो, लेकिन अगर तुमने राष्ट्र धर्म नहीं सीखा तो तुम्हारे धर्म की रक्षा भी नहीं हो पाएगी। जितनी बार आताताइयों ने, बाहर के लोगों ने हमारे यहां आक्रमण किया, उस बार एक खामियां होती गई। जब हमारे यहां मुगलिया शासन दूर से आकर के भारत के ऊपर वसुंधरा पर अत्याचार और आक्रमण की नीतियां बारहवीं शताब्दी में कर रहे थे, बारहवीं शताब्दी से हम गुलाम होना शुरू हुए। ग्यारहवीं शताब्दी तक भारत बिल्कुल स्वतंत्र था बंधु, मजाल है कि कोई आंख उठा के देख ले, हर आदमी अपने में संतुष्ट रहता था। महिलाएं अपना काम करती थी, पुरुष अपना काम करते थे। आचार संहिता इतनी सुदृढ़ थी कि किसी की स्त्री को कोई पुरुष नजर उठा करके नहीं देखता था। यदा कदा कभी अपराध होते थे तो सार्वजनिक रूप से दंड देकर के उसके और भय का वातावरण बना के उसको व्यवस्थित कर दिया जाता था। लेकिन जब पहली बार मुगलिया शासन बारहवीं शताब्दी में भारत की वसुंधरा पर आक्रमण करने के लिए आया, उस समय इस धार्मिक प्रेम के चक्कर में हम सबसे पहले 600 साल तक लगातार गुलाम बने रहे। बारहवीं शताब्दी से लेकर के 18वीं शताब्दी तक 600 साल बहुत बड़ा समय होता है बंधु। गुलामी का एकमात्र कारण, भारत की वसुंधरा जाति धर्मों पर बटी हुई थी। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार अलग-अलग डिवाइडेशन थे। इन डिवाइडेशन में सबके कर्तव्य बटे हुए थे। सबके कर्तव्यों में देख लिया था कि क्षत्रिय ही तलवार चलाएगा, क्षत्रिय अपनी छाती का खून बहाएगा, क्षत्रिय ही है जो बंदूक लेकर के सीमा पर लड़ेगा। क्षत्रिय का काम था देश की रक्षा करना, वैश्य का काम था वाणिज्य, वो व्यवसाय करता था। शूद्र के अपने काम थे जिनको आप नीचे के कृष्णावतार में आपने देख लिया है, आप जानते ही होंगे कि कृष्णावतार में ये मान्यता है कि पैर से संबंधित जितने भी काम हैं वे सब शूद्र के हैं, तो उनको पादस्थाने शूद्रम धरते ऐसा कह करके उसको पाद स्थान पर रख दिया गया कि पैरों में शूद्र का स्थान था। और ब्राह्मण जो थे वो ब्रह्मेण रूपेण आत्मनि चरति थी स ब्राह्मण, कि जो ब्रह्म को जानता है, जिसकी ब्रह्म के ऊपर चर्या होती है, जिसको आत्मा के बारे में पता है, उसको ब्राह्मण कहा गया। ऐसे चार वर्ग का वर्गीकरण भारतीय वसुंधरा पर होता था। मुगलिया शासन जब भारत के ऊपर आक्रमण किया, उस समय सिर्फ लड़ने के लिए क्षत्रिय आगे आया। वैश्य ने कहा मेरा तो वैश्य धर्म है, मैं अपनी दुकान चलाऊंगा। इधर पर ब्राह्मण ने कहा मेरा तो याज्ञिक कर्म है, कर्म कर्तव्य है, मैं मंदिरों में घंटी बजाऊंगा, पूजा करूंगा। इधर शूद्र ने कहा मेरा काम तो हथियार बनाना, तलवार चलाना नहीं है, हथियार बनाना काम है, मैं हथियार बनाऊंगा, जूते चप्पल बनाऊंगा, दूसरे काम करूंगा। तीन वर्ग हथियार उठाए ही नहीं तीन वर्ग ने।
सिर्फ क्षत्रिय ने छाती लगाई, क्योंकि भारत की वसुंधरा में सिखाया गया था क्षत्रिय है तो छात्र धर्म का प्रयोग करता है, देश की रक्षा के लिए वो ही खून बहाता है। मुगलिया शासन ने इस तकलीफ को पकड़ा, जाति और वर्ण व्यवस्था को पकड़ा, और वर्ण व्यवस्था को पकड़ा करके समझ में आया कि 30 करोड़ की जनता होने के बावजूद हथियार उठाने वालों की संख्या सिर्फ 7 करोड़ है, बाकी लोग हथियार उठाएंगे ही नहीं। तो मतलब मुगलों ने यह बात अच्छे से समझ ली कि हमको सिर्फ 7 करोड़ से लड़ना है, बाकी लोग किसी कीमत पर हथियार नहीं उठाएंगे। धार्मिक प्रेम तो है लेकिन देश प्रेम नहीं है। 600 वर्ष तक गुलामी, और फिर सिर्फ इतनी ही गुलामी नहीं हुई, गुलामी का तांडव तो उन्होंने जब देश पर आक्रमण करके प्रवेश किया, जब सोमनाथ का मंदिर 18 बार लूटा किसी गजनी ने, और वहां से ऊंटों में 32-32, 40-40 ऊंटों से सोना भर करके जब वो यहां से ले गए, कुछ ऊंट तो रास्ते में मर गए। जो ऊंट मर गए, मरे हुए ऊंट के साथ सोना वही रास्ते में छोड़ करके निकल गए। तब समझ में आया कि धार्मिक प्रेम करने वाले लोग अगर देश प्रेम नहीं करेंगे तो धार्मिकता उसकी देश के अंदर बचेगी नहीं। अगर आप धार्मिक हैं तो आपको जितने गहरे आप धार्मिक हैं उतना गहरा आपको देश प्रेमी भी बनना पड़ेगा। अगर धार्मिक व्यक्ति देश प्रेमी नहीं बना तो आप गोपाचल पर्वत ग्वालियर में जाकर के देखिएगा बंधु, आपकी आंख से आंसू रुकेगा नहीं। इतनी बड़ी बड़ी पचास पचास फुट की पद्मासन में भगवान वृषभदेव और चंदा प्रभु की प्रतिमाएं हैं। इन्हीं आताताइयों आतंकवादियों ने जो धार्मिक पूजा पद्धति में अपने आप को धार्मिक समझते थे कि भगवान हमको बचाने के लिए आएगा, और मंदिर के सामने घंटी बजाते रहे, आरती उतारते रहे, इनके सामने इसके अंदर की मूर्तियां जाकर के खंडित करके तोड़ दी गई। अगर विश्वास ना हो तो भारत की वसुंधरा में हर पुराना मंदिर जाके देखना, कहीं शिवलिंग टूटा पड़ा है, कहीं भवानी की मूर्ति को खंडित कर दिया गया, कहीं जिनायतनों में जिनेंद्र भगवान की प्रतिमाएं तोड़ दी गई। उनको जो समझ में आया वो तोड़ते चले गए। बाद में भारत की चेतना जागृत हुई और भारत की भारतीयों ने संकल्प कर लिया कि अब आताताइयों से अकेला क्षत्रिय नहीं लड़ेगा, हर वर्ण का आदमी लड़ेगा। पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, द्राविड़, उत्कल, बंग, विंध्य, हिमाचल, यमुना, गंगा, उत्तर जलधि तरंग। जब ये सूत्र हमारे दिमाग में आया तब उन बनियों ने तराजू छोड़ दिया और बंदूक हाथ में उठा ली।
फिर उन ब्राह्मणों ने जो वो सोचते थे कि घंटी बजाने से और अभिषेक करने से, पूजन करने से हमको ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी, उन्होंने घंटियां मंदिर में रख दी और दरवाजे बंद कर दिए और बाहर आकर के बंदूक उठा ली। तब जाकर के कोई सुभाष चंद्र बोस पैदा हुआ, जब कोई भगत सिंह पैदा हुआ, जिसने इस बात की उम्मीदें जगाई, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। तब जाकर के इस देश को सात लाख से ऊपर लोगों को जब कुर्बानी देनी पड़ी, ये तो लोगों के गैजेट बोलते हैं, गैजेटियर में जो छपा कि भारत को आज़ादी दिलाने के लिए सात लाख लोग मारे गए, एक्चुअल में तो मरने वालों की संख्या करोड़ से ऊपर थी। जब अंग्रेजों की बंदूकों में गोलियां खत्म हो गई, तब जाकर के अंग्रेजों के मन के अंदर ये विश्वास जगा कि अब भारत को दबा करके नहीं रखा जा सकता है। बारहवीं शताब्दी से अठारहवीं शताब्दी तक मुगलिया शासन छह सौ वर्ष, उसके बाद back to back back to back लूटते रहे दो सौ साल तक अंग्रेज। आठ सौ साल तक की गुलामी के बाद हमने ये बात बहुत गहराई में सीख ली कि जितना ज्यादा व्यक्ति गहरा धार्मिक होगा, उतना ज्यादा अगर वह देश प्रेमी ना हुआ तो उसका धार्मिक होना किसी आतंकवाद से कम नहीं है। अगर आप धार्मिक हैं और देश प्रेमी नहीं हैं तो आप एक बहुत बड़े आतंकवादी हैं, क्योंकि आपका वो आतंकवाद, धार्मिक उन्माद का आतंकवाद आपको कहता है कि हमारी कौम खतरे में है और आप बंदूकें उठा लेते हैं। आप समझते हैं हमारी बात को? लेकिन जब आपके पास इस बात का जुनून हो कि हम जितने पक्के अपने ईश्वर को मानने वाले हैं, उतने ही पक्के हम देश की रक्षा करने वाले हैं। किसी भी भारत के अंदर एक भी ए के फोर्टी सेवन राइफल दिखाई नहीं देती बंधु। आपको एक बहुत बड़ा अच्छा इतिहास बताते हैं, जानकर के आश्चर्य होगा कि बॉर्डर में सेना में जितने भी लोग ए के फोर्टी सेवन कहीं भी आप दुनिया में भारत के अंदर देखिएगा, कहीं पर भी आपको आश्चर्य होगा कि इतने सारे फौजियों के पास ए के फोर्टी सेवन राइफल तो होती है, वे उसको बुलेट को यूज करते हैं, लेकिन सबसे बड़ी और खूबी एक खासियत है भारत की कि भारत एक भी ए के फोर्टी सेवन राइफल खरीदता नहीं है। जितने आतंकवादियों को मारता है उनमें से जो उठाता है उसी से देश की रक्षा करता है। क्या आश्चर्य है, सुनकर के आश्चर्य लग रहा है ना? जब मैंने सुना तो मुझे भी बड़ा आश्चर्य लगा। हमने सोचा कि यार कितने सारे लोग हैं, कितने सारे मंत्री मिनिस्टर्स हैं, इनके साथ में ब्लैक कैट कमांडोज रहते हैं, ए के फोर्टी सेवन राइफल लेकर के घूमते हैं, जब बताया कमीशन ने कि महाराज श्री आपको जान के आश्चर्य होगा कि भारत के अंदर एक भी AK47 राइफल खरीदी नहीं जाती और हर करीब करीब हर चौथे फौजी के पास AK47 राइफल है। हमने कहा कहां से आती है? बोले आतंकवाद के लिए जितने लोग भारत की सीमा में भेजे जाते हैं उनको AK47 देकर के भेजी जाती है। हमने उनकी छाती में दूसरी गोली मारते हैं, उसके बाद उनकी AK47 उठाते हैं और मां भारती की रक्षा करने के लिए वे बंदूकें हाथ में रहती हैं। बंदूक सुन करके कैसा लगता है? गर्व लगता है। अब किसी भी फौजी के हाथ में जब आप AK47 की राइफल देखेंगे बंधुओं, दूर से दिख जाती है वो बंदूक, आधी हाथ के बराबर रहती है और आधे हाथ का उसका स्टैंड रहता है। जब छाती में फंसा करके लगातार वो 20-20 गोलियों को मारता है तब समझ में आती है कि ये बंदूक की कीमत क्या है। पूछा कि इसकी खासियत क्या है तो बताए महाराज जी नाली में घुसा दीजिए, कीचड़ में डाल दीजिए, निकाल करके बुलेट लोड करेंगे और मारेंगे तो एक बार में शूट करके सामने वाले आतंकवादी को मार देती है। ये उसकी खासियत है। लेकिन हमारे भारत की खासियत कितनी जबरदस्त है, हम एक भी AK47 राइफल नहीं खरीदते और हर चौथे फौजी के पास राइफल है। ये चीज बताती है कि कितना आतंकवाद आपके देश की सीमा के अंदर घुसता है, तब जाकर के सीमा में इतनी सारी AK47 राइफल दिखाई देती है। अगर आप धार्मिक हैं बंधुओं तो आपको एक बहुत अच्छा देश प्रेमी भी बनना पड़ेगा। अगर आपके अंदर राइफल उठाने की ताकत नहीं है, अगर तुमने किसी शेरनी का दूध नहीं पिया है, छाती के बाल इस बात के लिए गवाह नहीं देते हैं कि हम अपने माता पिता की इकलौती संतान हैं इसलिए घर के अंदर रहकर के बनिए के काम करेंगे या फिर अपनी किसी पूजन पद्धतियों में फंसे रहेंगे, तो फिर देश प्रेम का दूसरा रंग अपने दिमाग में चढ़ाइए। सरकारी किसी भी संपत्ति को अपनी संपत्ति समझिए। ट्रेन में चढ़ने से पहले सोच लीजिए कि मूंगफली का छिलका हम ट्रेन के अंदर नहीं फेंकेंगे क्योंकि ये हमारे घर की ट्रेन है। जिस दिन आपका देश प्रेम इस तरीके से भी रंग लाने लगा, आपके भारत को दुनिया में विश्व गुरु बनने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन हमारा देश प्रेम क्या है? वो लोग आएंगे, सफाई कर्मचारी आएगा तो सफाई करेगा, सफाई कर्मचारी को सफाई करना पड़ा, ये ही तुम्हारे आतंकवादी होने का प्रमाण है कि तुम देश प्रेम में अपने घर का कचरा उठा करके, कुछ कौम के लोग हैं सुबह सुबह साढ़े चार बजे चला करके कचरा और अंडे का छिलका उठा करके रोड में फेंक देते हैं, मंदिरों के सामने जाकर के फेंक देते हैं कुछ लोग। मैंने सतना में देखा, हम निकलते थे रोज सुबह सामने अंडे का छिलका रोड में पड़ा रहता था। हमने कहा क्यों भाई ये क्या है? बोले महाराज क्या बताएं, बड़ी गंदगी है। तुम्हारी गंदगी अगर किसी और को साफ करनी पड़ी तो तुम कैसे देश प्रेमी और तुम कैसे धार्मिक।
उसके लिए क्या नरेंद्र मोदी तुम्हारे घर के अंदर आकर के ट्रेन का स्टेशन का नल बंद करने के लिए आएगा? क्या अपेक्षा करते हो कि प्रधान, भारत के प्रधानमंत्री से अपेक्षा है कि भारत का प्रधानमंत्री आकर के पूरे देश में सफाई रखेगा? हर आदमी को नरेंद्र मोदी बनने की आज जरूरत है बंधु। कोई भी सरकारी संपत्ति मिलेगी, कोई भी धार्मिक संपत्ति मिलेगी, हम दूसरे का मुंह नहीं ताकेंगे कि भैया उसको बुलाओ झाड़ू वाले को। अभी वक्त का तगाजा ये कहता है कि अभी हमारे पास समय है, हम राजा के पुत्र हैं, संध्या होने से पहले हम खुद ही सामने वाले का कांटा निकाल करके किनारे कर दें, तब तो आपकी शिक्षा शिक्षा है, नहीं तो काय की शिक्षा है। बात समझ में आ रही है? आप समझ रहे हैं? मंदिर जी के अंदर जाइएगा और मान लीजिए एक टूटी चटाई पड़ी हुई है, एक आसनी खराब पड़ी है, एक पटिया खराब पड़ा है, आपकी दृष्टि पड़ गई, आप सोचते हैं इसके खीले इतने ठीले हैं और ठीक नहीं हो रहा है, तो फिर ये मत बोलिए कि समाज के अध्यक्ष से बोलेंगे कि भैया मंदिर की व्यवस्था सुधारो। आज हम खुद ही तीन सौ रुपये खर्चा करके मंदिर के अंदर चार पटिया नए कर देते हैं। मंदिर में कभी भी एक भी धर्मायतनों में खर्चे का नाम की लिस्ट कुछ चढ़ाया नहीं जाएगा। अगर हर आदमी को अपनी जवाबदारी बस पता। शिक्षण पद्धतियां व्यक्ति को जवाबदार बनाती हैं, विद्यालय शिष्य को जवाबदार बनाते हैं। बहवा गुरुवह संति शिष्य वित्तापहारिता, गुरुदेव ने एक बार श्लोक कहा था, गुरुवह बहवा संति शिष्य वित्तापहारिता, गुरुवह बिरला संति शिष्य चित्तापहारिता।